गांधी की जब सदस्यता गई आपने खुलकर सपोर्ट किया, लेकिन के, जो Sanjay Singh के मामले में कांग्रेस जो है शर्तों के साथ एक तरीके से कर
ना करे क्या फर्क पड़ता है?
rahul gandhi की जब सदस्यता गई आपने खुलकर सपोर्ट किया, लेकिन के, जो संजय सिंह के मामले में कांग्रेस जो है शर्तों के साथ एक तरीके से कर।
ना करे क्या फर्क पड़ता है?
अब जवाब जो केजरीवाल साहब का है, जैसे उन्हें फर्क नहीं पड़ता, परवाह नहीं है, कांग्रेस पार्टी इस मुद्दे पर हमारे साथ है तो है, नहीं है तो नहीं है, ना करे, क्या फर्क पड़ता है। सुखपाल खैरा की गिरफ्तारी के ऊपर arvind kejriwal ने यह जवाब दिया था, पहले तो इनकार किया था कि मैं जानता नहीं हूं कौन व्यक्ति है पहले दिन, और दूसरे दिन यह कहा था कि जो नशे के कारोबार में लिप्त होगा उसके खिलाफ तो हम कार्रवाई करेंगे। और आज ये जो एटीट्यूड है उनका कांग्रेस पार्टी को लेकर के कि नहीं करते समर्थन ना करें, क्या बता रहा है ये I.N.D.I.A Alliance के बारे में?
नहीं देखिए, I.N.D.I.A Alliance तो पहले दिन से बड़ा, जिसको कहें कि डावाडोल टाइप का है, लेकिन चलता जा रहा है। जैसे वो परफॉर्मर होते हैं ना कि ढेर सारी मटकियां रखे रहते हैं, छोटे से बड़ी तक, कब गिरी कब गिरी कब गिरी, तो कलाकार की कलाकारी है कि जब तक संभाले गए। लेकिन arvind kejriwal ने एक तरह से फिर से वो काम किया जो राजनीति में किसी नेता को करना चाहिए। arvind kejriwal ने अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी को बता दिया कि हम तो ठीक हैं, कांग्रेस पार्टी की ये डावाडोल नीति है, ढुलमुल नीति है। और आप सोचिए जिस तरह से वो कह रहे हैं कि ना करे तो ना करे, उनका अंदाज ये बता रहा है कि कांग्रेस दरअसल उनके लिए अब कुछ है ही नहीं। और ये सबसे ज्यादा खतरनाक है कांग्रेस पार्टी के लिए, क्योंकि कांग्रेस पार्टी ने कितना दिन लिया, दो दिन ले लिया ये तय करने में कि हमें इस पर प्रतिक्रिया देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए। उसके बीच में कांग्रेस पार्टी की तरफ से सभी पार्टी प्रवक्ताओं को कहा गया कि आप टीवी चैनल में नहीं जाएंगे। और सिर्फ इतना नहीं, अपने ज्यादा बोलने वाले नेताओं को कहा गया कि कोई ऐसी पोस्ट मत करना जिससे चेन रिएक्शन आए और वो वाला मसला हो जाए जिसमें अलका लांबा ने एक बयान दे दिया था, उसके बाद प्रियंका कक्कड़ ने दे दिया था, वो वाली चेन रिएक्शन वाली स्थिति ना हो। और जब बयान आता है तो केसी वेणुगोपाल का बयान सचमुच बड़ा सीजन्ड बयान है, लेकिन arvind kejriwal से मुकाबले में है कांग्रेसियों। आप लोग किसी सीजन्ड नेता से नहीं है, वो शार्प हैं, वो मौके पर हमला करना जानते हैं और उनको मछली की आंख वाला मसला है, उनको पता है कि जरा सा चूके तो कांग्रेस वाला हिस्सा हमारे पास आने से रह जाएगा।
बिल्कुल
अब कांग्रेस के पाले में गेंद है कि वो तय करे कि क्या करना है। और देखिए नीचे वाली कोई नहीं दे रहे, कोई स्पोक्स पर्सन नहीं बयान दे रहे हैं, ये arvind kejriwal का बयान है।
नहीं, अरविंद देखिए, ये भी हमको समझना पड़ेगा कि मामला किसके बार किसका है। sanjay singh का, मनीष सिसोदिया, सत्येंद्र जैन पहले जेल में है। अब अरविंद के, अब arvind kejriwal के लिए sanjay singh बहुत अहमियत रखते हैं। बहुत इस वक्त पार्टी में अगर आप देखिए, पार्टी के सिस्टम में एक sanjay singh तो थे जिनको आप एक कह सकते हैं कि बस, अ, सीनियर लीडर पार्टी का, पार्लियामेंट में वो आवाज उठाता है, I.N.D.I.A Alliance में बातचीत करने के लिए जाना होता है बाकी पार्टियों से तो कौन बात करता है, वो sanjay singh बात करते हैं। अब sanjay singh ही जेल में चले गए, तो अब arvind kejriwal के लिए दरअसल ये ज-, जैसा साहब बिल्कुल ठीक कहा कि उनको फर्क नहीं पड़ता कि दूसरा क्या सोच रहा है, उन मेरा आदमी जेल गया है, मैं तो उसके बारे में सोच रहा हूं, कोई बोले ना बोले।
नहीं, केजरीवाल साहब ये भी नहीं सोच रहे, वो अपनी पॉलिटिक्स अपना स्टैंड क्लियर रखते हैं और वो हमेशा कोई भी बयान आप देखिए वो अपनी जो कोर कॉन्स्टिट्यूंसी है ना उसको एड्रेस करते हैं। ये जो बयान है वो अपने वर्कर को, अपने उसको उत्साहित करता है, परवाह मत करिए, कांग्रेस की कोई ज़रूरत नहीं है। और वो सवाल को सुनते ही, क्योंकि केसी वेणुगोपाल का ट्वीट तो उन्होंने भी पढ़ लिया होगा, उस पर वो सवाल को पूरा करने से पहले जवाब देते हैं, क्योंकि जैसे ही कुछ ढील होती तो वो बात होती कि सुखपाल खेरा की, वो क्वेश्चन
काउंटर आता।
ठीक बात।
काउंटर भी तो आता ना, इसलिए उस काउंटर तक वो जाना ही नहीं चाहते। और कांग्रेस को इस तरह से उन्होंने बता दिया कि आपको रहना है तो arvind kejriwal की शर्तों पर रहना है। और ये दूसरा मौका है, आप सोचिए जो दिल्ली ऑफिशियल ऑफिसर्स का जो बिल था उस पर भी arvind kejriwal ने इंडिया की बैठक में कहा कि पहला इस पर बात होनी चाहिए, और बात हुई और फाइनली कांग्रेस को उसको सपोर्ट करना पड़ा जो कांग्रेस नहीं कर रही थी।
सर्विस बिल
तो कांग्रेस की दुविधा हो सकती है। और केसी वेणुगोपाल साहब ने जो किया, यदि उनको करना था sanjay singh का सपोर्ट, मैं समझता हूँ ऐसा, इंडिया अलायंस के सब पार्टनर हैं, तो केवल वो उतनी बात करके रख देते। खेरा की बात वो केजरीवाल से अलग से कर सकते ना। आप ट्वीट में दोनों बातें करेंगे तो केजरीवाल को आप जानते नहीं, वो तो अलग तरीके की पॉलिटिक्स करने वाले लोगों में से
नहीं नहीं, लेकिन लेकिन बिल्कुल, और मैं ये मानता हूँ कि केसी वेणुगोपाल का एकदम
सर, कांग्रेस पार्टी, कांग्रेस पार्टी का भी कोई स्वाभिमान होगा।
कि
दुरुस्त, कहें कि प्रतिक्रिया जो है एकदम दुरुस्त है। आप बिल्कुल <clears throat> sanjay singh के साथ आप खड़े हो रहे हैं, ये बड़ी बात है। आप अपनी तय लाइन के इतर जा रहे हैं, फिर आप अपनी बात भी नहीं करेंगे, ये तो वो वाली बात होगी कि जबरा मारे और रोए भी ना दे, तो ये तो स्थिति हो जाएगी।
नहीं तो फिर यदि कांग्रेस का स्वाभिमान है तो वो तो अभी भी जिंदा होगा ना arvind kejriwal की बाइट के बाद भी, है क्या उस पर रेस्पॉन्स आया कुछ?
अब देखते हैं।
क्योंकि जो केजरीवाल ने जैसे कहा है वो किसी भी स्वाभिमानी पार्टी के लिए तो बहुत बड़ी बात हो सकती है कि उनका ना करे परवाह, ना करे सपोर्ट, कोई परवाह नहीं है। तो ये तो फिर स्वाभिमान पर चोट है कि नहीं है?
देखिए, एक बात तो साफ है, जैसे अंग्रेजी में कहते हैं ना कि दोनों पार्टियों के बीच में कोई there is no love lost, ऐसा तो नहीं है कि बहुत प्रेम उमड़ रहा है एक दूसरे के लिए।
कोई कुछ है नहीं।
दोनों का बस चले तो दू-, दूसरे के, दूसरे की जो है इलेक्शन कमीशन में जाकर के मान्यता रद्द करा दे।
लेकिन अभी शरद पवार साहब ने किसी इंटरव्यू, लेकिन अभी शरद पवार साहब ने किसी इंटरव्यू में कहा कि भाई arvind kejriwal तीन सीट देने के लिए तैयार हो गए हैं उनको, तो
हम्म।
नहीं सर, सर चूँकि अब शरद पवार कितनी सीट पाएँगे एनसीपी की तरफ,
दोनों के एक रिलेशनशिप नहीं वो अलग है, लेकिन केजरीवाल वर्सेस कांग्रेस का जो भी मामला है
मुझे लगता है कि अभी तो पवार साहब की खुद ही स्थिति नहीं कि वो कितनी सीट पाएँगे, कितनी सीट देंगे, वो कांग्रेस का तय करा रहे हैं।
और संजय
देखिए, हम लोग ने कल ये बात की थी जब गिरफ्तारी हुई sanjay singh की कि क्या यह अलायंस को और मजबूत करेगा, लेकिन आज तो कहानी दूसरी दिखाई दे रही है, बिल्कुल उल्टी कहानी दिखाई दे रही है। समीर जी,
देखिए, इंडिया गठबंधन पूरा अवसरवादी पार्टियों का गठबंधन है और उसके अंदर खास तौर से आम आदमी पार्टी और कांग्रेस का तो और भी अपॉर्चुनिटी वाला गठबंधन है। अब कांग्रेस की मजबूरी ये है कि अगर वो केजरीवाल का साथ देते हैं इस मामले में तो ये लगता है कि भ्रष्टाचार में वो साथ दे रहे हैं, उनके खिलाफ खेरा के अलग कार्रवाई हो रही है पंजाब में। अगर वो केजरीवाल के खिलाफ बयान देते कि कार्रवाई अच्छी हुई है तो ये देखेगा कि इंडिया गठबंधन में विरोध है, आम आदमी पार्टी के साथ नहीं जा रहे। तो लेकिन इसके बाद भी कांग्रेस पार्टी का एक अपना अस्तित्व है, राष्ट्रीय दल है। आज सबसे बड़ा इंडिया गठबंधन में सबसे बड़ा दल कांग्रेस पार्टी है। तो कांग्रेस स्टेज पर कभी नहीं जाएगी कि ऐसी स्थिति में हो जाए कि उनकी हालत बहुत दयनीय और बिल्कुल पीछे लग्गू लगे आम आदमी पार्टी की, कि आम आदमी पार्टी पूरा लीड कर रही है और उनके हाथ में कुछ नहीं है। तो मुझे लग रहा है अपने अस्तित्व के लिए, अपने स्वाभिमान के लिए और ये बताने के लिए कि भाई ईडी कार्रवाई जरूर केंद्र सरकार की तरफ से हो रही है, हम इसका विरोध करते हैं, लेकिन हम पंजाब की कार्रवाई का भी विरोध करते हैं। उन्होंने केजरीवाल को बता दिया कि आप हर मामला हमें take take it for granted नहीं ले सकते कि आपके साथ कुछ भी होगा तो हम आपके साथ खड़े रहेंगे। कांग्रेस को अपनी पंजाब में भी जमान बचाना है, जमीन बचाना है और दिल्ली में भी कांग्रेस को अपनी जमीन को वापस पाना है।
लेकिन केजरीवाल जी के
और इसमें तो कांग्रेस
नहीं जो लेकिन जो बात विजय जी ने कही ना कि भाई
तो केजरीवाल जी के जवाब को आप कैसे देख रहे हैं?
किसके?
केजरीवाल जी ने जो जवाब दिया है उसको आप कैसे देख रहे हैं?
नहीं, केजरीवाल ने जब प्रश्न पूछा तो उन्होंने तत्काल जवाब दे दिया कि ठीक है कि अब हमें कोई परवाह नहीं है, लेकिन केजरीवाल को इस समय कांग्रेस की बहुत जरूरत है। केजरीवाल इस बात को जानते हैं कि अब जिस स्थिति में आम आदमी पार्टी चली गई है, मतलब इस सब मामले में फंसने के बाद और जिस तरह से गति हो रही है, वो चाहेंगे कि इंडिया गठबंधन उनके पीछे पूरा ताकत के साथ खड़ा रहे, जिससे लगे कि उनको ताकत मिल रही है। और दिल्ली के राजनीति में ये अगर
अच्छा देखिए, मैं इस वक्त आपको एक खबर बता देता हूं। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के घर पर rahul gandhi और शरद पवार पहुंचे। देखिए अभी आपने नाम ही लिया था, खबर आ गई।
की बैठक चल रही है,
मल्लिकार्जुन खड़गे के घर पर rahul gandhi और शरद पवार पहुंचे हुए हैं। इंडिया अलायंस की एक मीटिंग यहां पर जारी है। अब शरद पवार साहब का इस मीटिंग में शामिल होना यह इसको थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाता है।
इसको आप एक इसमें इंटरेस्टिंग बात बताता हूं, इसमें क्या हुआ, इस, इस ये मीटिंग क्यों हो रही है इसके पीछे?
rahul gandhi मिले मल्लिकार्जुन खड़गे से तो बड़ी बात नहीं है। जी बिल्कुल बताइए।
महाराष्ट्र कांग्रेस का शरद पवार के लिए ये बार बार अपने केंद्रीय नेतृत्व से कहा जा रहा है कि उनका विलय किया जाए कांग्रेस के अंदर।
कहना
शरद पवार के पास अब ताकत नहीं बची है, पूरी अजित पवार ले गए हैं। शरद पवार अब अपनी राष्ट्रवादी कांग्रेस है, उनके जो एमएलए है वो लेके कांग्रेस में विलय कर ले तो ही महाराष्ट्र में कांग्रेस पार्टी का महाराष्ट्र का संगठन ये चाहता है।
ये कांग्रेस पार्टी चाहती है।
और उन्होंने स्पष्ट रूप से सेंट्रल लीडरशिप को बता दिया है कि शरद पवार को इंडिपेंडेंटली सपोर्ट करने से हमें कोई फायदा नहीं है। शरद पवार अब बहुत कमजोर हो चुके हैं, अजित पवार के पास ताकत चली गई है। अगर शरद पवार अपना अस्तित्व बचाना चाहते हैं तो वो कांग्रेस में अपनी पार्टी का विलय करे, उसके बाद सुप्रिया भी राजनीतिक रूप से सर्वाइव कर पाएगी और शरद पवार भी सम्मान पाएंगे।
देखिए बड़ी खबर आप बता रहे हैं, मल्लिकार्जुन खड़गे के घर पर rahul gandhi मौजूद हैं इस वक्त और शरद पवार। और खबर जो समीर जी बता रहे हैं, मुद्दा यह है कि आ, क्या शरद पवार अपनी बची कुची पार्टी कांग्रेस पार्टी में मिलाने के लिए तैयार होंगे? कांग्रेस पार्टी इसके लिए तैयार है, जाहिर है।
शरद पवार अभी तैयार, शरद पवार तैयार नहीं है, लेकिन शरद पवार के ऊपर ये बहुत ज्यादा प्रेशर है और सेंट्रल लीडरशिप ने भी कह दिया है कि अब आपको अलग अस्तित्व बनाने का मतलब नहीं है, आपके सारे विधायक चले गए हैं, आप फिर कांग्रेस में आइए, कांग्रेस में विलय कीजिए, अब आपके पास बहुत समय राजनीति का नहीं है।
प्रेशर है,
सुप्रिया का भविष्य कांग्रेस के साथ है और हम मिलकर भारतीय जनता पार्टी और एकनाथ शिंदे को बिल्कुल
इतना कमजोर हो गए हैं क्या शरद पवार?
बहुत कमजोर हो गए हैं और वो लगातार इस पर प्रेशर बन रहा है, खासतौर से महाराष्ट्र कांग्रेस का जो प्रेशर है वो लगातार बढ़।
बहुत कमजोर हो चुके हैं वहां पे। और कांग्रेस अब इसमें देख रही है ना, कांग्रेस कमजोर के अलावा अब कांग्रेस समर्थन नहीं करना चाहती। कांग्रेस कहती है आपने हमसे तोड़ के अपनी पार्टी बनाई थी, आपने 20 साल अलग गठबंधन में सरकार चलाई, अब आपका सब चला गया है, वापस कांग्रेस में आ जाइए, हम और उद्धव ठाकरे की पार्टी मिलकर शिवसेना एकनाथ शिंदे और बीजेपी से लड़ेंगे।
नहीं, और व्यवहारिक भी है।
और आए दिन जो
मुझे लगता है कि मुझे ये नहीं पता है कि शरद पवार कब तक और कितना मानेंगे, लेकिन व्यवहारिक है ये। अगर आप देखें तो जिस तरह की राजनीति हो रही है, अगर शरद पवार अपनी पार्टी को कांग्रेस में ले जाते हैं, और देखिए आज ही उनका बयान है कि चुनाव चिन्ह से कुछ होता नहीं, चेहरे से सब कुछ होता है, और उनका जो चुनाव चिन्ह है, उनका जो एनसीपी वाला मूल हिस्सा है, वो तो जा चुका है अजीत पवार के साथ।
बिल्कुल।
तो मुझे लगता है कि अगर व्यवहारिक तौर पर देखें तो एक बड़ा बूस्ट होगा उस गठबंधन के लिए भी, जब शरद पवार कांग्रेस पार्टी का हिस्सा बन जाए और तब वो बैठ रहे होंगे। अब हाँ, एक बड़ा प्रश्न होगा कि शरद पवार की भूमिका कांग्रेस के भीतर क्या होगी, क्योंकि यहां तो कुछ भी हो, अभी अजीत पवार भी कहते हैं कि हमारी पार्टी के अध्यक्ष तो वही हैं, प्रफुल्ल पटेल भी कहते हैं कि वही हैं, लेकिन यहां उनको कौन सी भूमिका दी जाएगी जिससे उनका सम्मान भी बचा
हम्म।
उसी पे चर्चा होगी बिल्कुल।
रहे और जिसको कहते हैं ना कि एक रास्ता निकले और ये ना लगे कि शरद पवार को मजबूरी में ये करना पड़ा है।
नहीं, उसमें शरद पवार की भूमिका है ही नहीं। वो केवल सुप्रिया सुले का पॉलिटिकल करियर कैसे सेफ रह सकता है उसके लिए ये मर्जर की एक्सरसाइज।
हाँ, लेकिन
और बार बार शरद पवार जो बयान देते हैं
नहीं, जो वो कहना चाह रहे हैं उस कद का कांग्रेस पार्टी में आप मल्लिकार्जुन खड़गे साहब को छोड़ दीजिए उम्र के लिहाज से, उनकी पोजीशन के लिहाज से, तो और कौन सा नेता है?
जी हाँ, कोई नेता नहीं है, लेकिन उनकी कोई भूमिका बहुत
कोई नेता नहीं है।
मल्लिकार्जुन से बड़ा नहीं अब कद है शरद पवार का, अगर वो आ जाएंगे पार्टी में,
थोड़ी,
हमने कहा चलिए वो फिर भी प्रेसिडेंट हैं तो इसीलिए, लेकिन
हाँ फिर भी प्रेसिडेंट बने हुए हैं,
प्रेसिडेंट है वो।
कोई और एक कोई और नेता नजर
नेता नहीं है,
और शरद पवार जी बार बार जिस तरह से बयान देते हैं ना, उससे भी कांग्रेस पार्टी में भी ये है कि भाई ये रोज कंफ्यूजन होता है, इससे बढ़िया एक घर में आ जाए।
नहीं आता है। ये खबर आज आप बता रहे हैं तो एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात याद आ रही है शरद पवार की। दो रोज पहले एक इंटरव्यू में जो उन्होंने कही, rahul gandhi के बारे में सवाल पूछा गया कि आप rahul gandhi को कैसे कैसे आंकते हैं, कैसे देखते हैं, तो उन्होंने कहा कि rahul gandhi को अब देश बड़ी गंभीरता से लेता है और rahul gandhi एक दिन देश का नेतृत्व जरूर करेंगे। यह अभी दो दिन पहले ही शरद पवार साहब ने कहा है।
शरद पवार,
तो उनकी तरफ से भी भूमिका जो है,
भूमिका बिल्कुल
नहीं,
प्लेटफॉर्म तो तैयार है।
तैयार हो रहा है।
मुझे मुझे लगता है कि ये कह,
लेकिन वो तो उसके दो दिन बाद प्रधानमंत्री से मिलने भी जा सकते हैं।
<laughs> अब आप जो है।
नहीं, ये होता है।
नहीं, आप आप गाड़ी।